हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Class 10th Hindi में जो संस्कृत गद्यांश आता है उसको पूरा हल करना कि कैसे आपको बोर्ड परीक्षा में लिखना है। आपके सामने यहाँ पर गद्यांश है और पूरा गद्यांश मैं हल करके बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं कि भैया आखिर गद्यांश किस तरीके से हल करें जिससे कि हमें पूरे नंबर मिले। क्योंकि देखो हिंदी का गद्यांश तो बहुत सारे लोग हल कर लेते हैं, लेकिन बात यहाँ पर आती है जब आता है संस्कृत का गद्यांश कैसे हल करना है तो वहां पर वो लोग नहीं हल कर पाते हैं। तो वही मैं आपको बताने वाला हूं। देखो आपके सामने पूरा यहाँ पर संस्कृत का गद्यांश है और ऐसे ही लिखना है, जो उसका संस्कृत में जो संदर्भ लिखा जाएगा और जो अनुवाद लिखा जाएगा, संदर्भ और अनुवाद सेम टू सेम ऐसे लिखना है जैसे मैं आपको बताने वाला हूं, तभी आपको बोर्ड परीक्षा में पूरे नंबर मिलेंगे। तो चलो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। अब देखो जो गद्यांश है इसको पढ़ लो। एकदा बहुवा जनाः धूमयान, धूमयान मतलब होता है रेलगाड़ी, आरूहम नगरम प्रतिथि गच्छन्ति स्म तेषु किथम ग्रामीणा केचन नागरिका आसन। तो देख लो ऐसा है कुछ। अब इसका लिखने के लिए आपके पास एक काली एक नीली पेन होनी चाहिए, इतना रहेगा। सबसे पहले आ जाना है संदर्भ लिखने के लिए। अब ऐसे हम ऊपर आएंगे, यहां पर लिखेंगे संदर्भ, यहां डाल देंगे कि हम लिख रहे हैं क्या, संदर्भ, ठीक। तो संदर्भ लिखते हैं, संदर्भ ऐसे डाल देना, ऐसे नीचे लाइन खींच देना, जो बोर्ड की कॉपी रहेगी उसमें पूरा अच्छे से लिखना। अब संदर्भ लिखने के बाद अब इसमें क्या करना है ये देखो, ऐसे डालना प्रस्तुत संस्कृत खंड। क्या डालोगे, प्रस्तुत गद्यांश, स्टार्टिंग में ऐसे संस्कृत खंड नहीं, प्रस्तुत गद्यांश हमारी, ऐसे ही लिखना है, हमारी पाठ्य पुस्तक, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के, हिंदी के संस्कृत खंड में संकलित, संस्कृत खंड, संस्कृत खंड में संकलित। अब किस, किस पाठ से लिया गया है, प्रबुद्धो ग्रामीणः, तो यहां पर डालना ऐसे प्रबुद्धो, प्रबुद्धो ग्रामीणः नामक पाठ से लिया गया है, नामक पाठ से लिया गया है। इस तरीके से हो जाएगा संदर्भ। कैसे लिखना है? प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड में संकलित प्रबुद्धो ग्रामीणा नामक पाठ से लिया गया है। अब देखो संस्कृत खंड और ये जो प्रबुद्धो ग्रामीणा मतलब जो पाठ का नाम है, इसको काली पेन से लिखना है। अब इसके बाद आ जाना है अनुवाद डालना है, व्याख्या नहीं डालनी है, यहाँ पर लिखना है अनुवाद। तो ऐसे काली पेन से डाल देना अनुवाद, ठीक, ऐसे डाल देना है काली पेन से यहाँ पर अनुवाद। अब अनुवाद लिखने के बाद अब देखो इसका अनुवाद करना है। जैसे कह रहा है एकदा बहवा जना, तो ऐसे लिखना एक बार बहुत से लोग धूमयान आरूहम नगरम, मतलब कि रेलगाड़ी से चढ़कर नगर की ओर जा रहे थे। एक समय, ऐसे लिखो, एक समय, एक समय, ऐसे लिखना है। पूरा पूरा वीडियो देखते चलना, जैसे मैं लिख रहा हूं सेम टू सेम ऐसे ही लिखना है, तभी आपको पूरे नंबर मिलेंगे। एक समय बहुत से लोग, बहुत से लोग, एक बार एक समय बहुत से लोग रेलगाड़ी में चढ़कर, रेलगाड़ी में चढ़कर, रेलगाड़ी में चढ़कर नगर की ओर, नगर की ओर जा रहे थे, नगर की ओर जा रहे थे, जा रहे थे। फिर उसके बाद इसका पूरा अनुवाद है, वही आपको लिखना है। उसमें से कुछ ग्रामीण थे, तो उसमें से कुछ ग्रामीण थे, उसमें क्या कुछ ग्रामीण थे और कुछ नगरवासी थे, मतलब कुछ शहर के लोग थे। तो कुछ नगरवासी, उसमें से कुछ ग्रामीण थे और कुछ नगरवासी थे। तो उसके बाद है यहाँ पर देखो क्या लिखा गया है, मौनम स्थितेषु तेषु एक नागरिकः ग्रामीणानाम उपशम अकथयत। तो मौन बैठे एक नागरिक मतलब एक शहर के व्यक्ति ने ग्रामीण के व्यक्ति का उपहास मतलब मजाक उड़ाया। ग्रामीण, अब देखो फिर इसको हम लिखते हैं पहले यहां से उस, फिर ऐसे लिखो, उनके चुपचाप बैठे रहने पर, उनके चुपचाप बैठे रहने पर, उनके चुपचाप बैठे रहने पर एक नगरवासी ने, एक नगरवासी ने, एक नगरवासी ने ग्रामीणों का उपहास उड़ाते हुए कहा, ग्रामीणों का उपहास उड़ाते हुए कहा, ग्रामीणों का उपहास उड़ाते हुए कहा कि ग्रामवासी पहले की भांति आज भी अनपढ़ हैं। ग्रामवासी मतलब जो गांव के लोग हैं, क्योंकि यहाँ पे देखो ये जो लिखा गया है ग्रामीणः अद्यपि पूर्ववत अशिक्षित अज्ञान से, मतलब गांव के लोग पहले की भांति अशिक्षित और अज्ञान हैं। तो चलो इसको भी लिखते हैं, सेम टू सेम ऐसे ही आपको लिखते चलना है। मैं थोड़ा सा दो तीन लाइन और लिख के आपको फिर और कुछ बताता हूँ। देखो आ, उसने कहा कि ग्रामवासी वासी पहले की भांति अशिक्षित और अज्ञान है, पहले की भांति अशिक्षित हैं और क्या है, अज्ञान है। उसके बाद फिर उसने कहा ना तो उनका विकास हुआ है और ना हो सकता है। तो लिखो ना तो उनका विकास हुआ है ना हो सकता है, ना तो उनका विकास हुआ है और ना हो सकता है। जब देखो उसने इतना चीजें कह दिया तो उसके इस बात को सुनकर यहां पे देखो फिर क्या कहा गया है, तस्यम तादृशम जलपानम श्रुत्वा, तो उनके इस बात को सुनकर कोई एक चतुर ग्रामीण बोला, भद्र नागरिक, हे नगरवासी, भवान एव निश्चित, आप कुछ ही कह, मतलब आप ही कुछ कह दें क्योंकि आप शिक्षित और जानकार और समझदार हैं। तो ये चीजें कहा गया इसको भी लिख दें। देखा मेरे कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है कि जो संदर्भ है उसमें ऐसे लिखना है और उसके बाद अनुवाद डालना है और अनुवाद कुछ इस तरीके से करना है। ऐसे करोगे तभी आपको बोर्ड परीक्षा में पूरे नंबर मिलेंगे, पूरे पांच नंबर आपको मिल जाएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, क्लास टेंथ की तैयारी कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल के साथ जुड़ जाओ, प्लेलिस्ट में सारी वीडियोस अवेलेबल हैं।